टमाटर, प्याज और लहसुन बड़ी अत्याचार करता है सब। इस सोचा का वो पगलाता है तो दो सौ चल जाता है और अगर बढ़ गया तो बड़ा दिक्कत होता है। अब इसको समझिए, इसके स्टोरेज में दो तरह की समस्या आती है। नासिक आपको दो चीजों के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध, एक नासिक से प्याज आएगा, दूसरा हाँ खट्टे फल में अंगूर, संतरा, ये सब, समझा। लेकिन सबसे ज्यादा नासिक किस लिए है? प्याज और अंगूर, संतरा, ये सब का भी उत्पादन होता है। अगर वहां से प्याज उत्पादन न हो नासिक के आसपास में, प्याज बड़ा वोलेटाइल पर प्राइस रहता है इसका। टमाटर, प्याज और लहसुन बड़ी अत्याचार करता है सब। तो अब वो लहसुन तो खैर बढ़े घटे तो उतना डिपेंड नहीं पड़ता है, ज्यादा मात्रा में वो नहीं पड़ता है, बट ये प्याज जो है ये ज्यादा मात्रा में पड़ता है और अगर बढ़ गया तो बड़ा दिक्कत होता है। अभी कितना चलता है? सत्तर। तो इसका ना आप देखिएगा, ये सोचा का वो पगलाता है तो दो सौ चल जाता है, कई बार बहुत ज्यादा हो जाता है। अब इसको समझिए, इसके स्टोरेज में दो तरह की समस्या आती है। पहला कि अगर कोई भी इसको स्टोर करके रखता है, सपोज कीजिए कि आपने सौ कुंटल, एक कुंटल स्टोर किया सौ केजी, तो जब इसकी प्याज की फसल काट के आप स्टोर करके रख रहे होते हैं तो उस समय उसमें पानी की मात्रा ज्यादा रहती है। और आप सोचिएगा कि सीजन में जब इसका दाम ज्यादा होगा तो निकाल के बेचेंगे, तो सौ केजी जो आप रखे हैं ना वो सूख के सत्तर केजी बचल रहेगा, तो तीस केजी तो वैसे ही घाटा लग गया आपको, क्योंकि जब वो फसल कटी थी तो उसमें पानी ज्यादा था और उसके बाद जैसे जैसे पुराना होगा उसमें पानी की मात्रा क्या होगी, कम होगी, तो झेलना किसको है, आपको झेलना होगा। दूसरा कि आप प्याज को रखिएगा कहीं पे भी तो तीस परसेंट तो ये तो सूख के बर्बाद होगा, उसके बाद जब आप इसको रखिएगा तो जो नीचे दब जाएगा ना वो बर्बाद होगा, जो नीचे दब जाएगा वो सड़ के क्या होगा, बर्बाद होने लगेगा, क्योंकि एक के ऊपर एक जब रखते हैं तो नीचे जो दबता है तो, तो जाएगा ही जाएगा यहाँ पर। तो खेती के साथ एक बहुत बड़ी समस्या। आलू में क्या है कि कहीं भी उत्पादन हो जाता है, कोई बहुत बड़ा झमेला नहीं है। तो आलू के साथ ऐसा नहीं, कई बार तो प्याज जो होता है हम लोग को इंपोर्ट करना पड़ जाता है, विदेश से क्या करना पड़ता है, इंपोर्ट करना पड़ जाता है। हम लोग आगे देखते हैं, तो ये समझ में आ गया नासिक।